हेलो दोस्तों, मैं हूं Vikash Gaur. दोस्तों, मारुति सुजुकी की कारों की फिर से सेफ्टी रेटिंग आ गई है। तो आपको ताज्जुब होगा कि एक कार को तो 1 स्टार मिला है, जबकि एक कार को 2 स्टार मिला है, वो भी अडल्ट रेटिंग में, अडल्ट सेफ्टी रेटिंग में। मैं आपको बता दूं दोस्तों, ग्लोबल एनकैप से Maruti Suzuki Alto K10 को 2 स्टार मिले हैं और वो भी अडल्ट सेफ्टी रेटिंग में। 0 स्टार वहां चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग में है। वहीं मारुति सुजुकी WagonR को 1 स्टार मिला है, वो भी अडल्ट सेफ्टी रेटिंग में। उसके अलावा जो चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग है वहां आपको कोई भी सेफ्टी रेटिंग नहीं मिलती है। और सबसे ज्यादा खास बात यह है, जो स्कोडा की स्लाविया है और वोल्क्सवैगन की वर्चुस है, उसको 5 स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली है। सिर्फ अडल्ट सेफ्टी रेटिंग ही नहीं बल्कि चाइल्ड सेफ्टी रेटिंग भी उसकी 5 स्टार है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मारुति सुजुकी आपके लिए क्या कार बना रही है और विदेशी और कंपनियां आपके लिए क्या कार बना रही हैं। आप टाटा से कंपेयर कर लीजिए, महिंद्रा से कंपेयर कर लीजिए, वहां आपको कई 5 स्टार, 4 स्टार और 3 स्टार गाड़ियां मिल जाएंगी, लेकिन इनकी किसी की 0 आती है तो किसी की 1 स्टार आती है। 3 महीने पहले मारुति की 3 और गाड़ियों की सेफ्टी रेटिंग चेक हुई थी। क्रैश टेस्ट में मारुति सुजुकी स्विफ्ट को 1 स्टार, मारुति सुजुकी एस्प्रेसो को भी 1 स्टार और इग्निस को भी 1 स्टार मिला था। तो मुझे लग रहा है कि जो K10 है उसको 2 स्टार मिले हैं, तो ये सेफेस्ट कार हो गई है 2022-2023 की मारुति की। लेकिन वहीं Skoda Slavia, स्कॉर्पियो एन और VW Tiguan, इन सब की सेफ्टी रेटिंग 5 स्टार थी। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मारुति की कार किस स्टैंडर्ड की है। दोस्तों, मुझे कमेंट करके बताइए आप कौन सी कार चलाते हैं, अगर नहीं चलाते तो किस तरह की कार खरीदना पसंद करेंगे। क्या इस तरह की कार खरीदेंगे जिसकी सेफ्टी रेटिंग 1, 0, 2 या 3 हो, या फिर ऐसी जिसकी सेफ्टी रेटिंग 4 या 5 हो? मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक और वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।